हेलो दोस्तों मैं आज पाप्यास की जन स्टोरीच में विस्टे आ चुकी हूँ मैं जो आज येसटी बनाने जा रहे हूँ वो बच्चों का बहुती पसंदिदा है जो है डोनौर्ट डोनौर्ट का एक्चिली शेग में दें दूंगी इत्लिय असका है तो इसके लिए मैंने देखिए माजा दो तिन ठंटे पहले मैंने मैंदे में थोरीची एक चमक्ते जाएसा इस चीनी नमस और उपस से वेजितेबल वेल्ट देखे इसको धखके रह दिया था तो देखिए फूल के कितना बड़ा हुआ है फूल गया है तो मैं इसको शेप दूंगी इकलिया पर फिर अंदर में अंदर का दर स्ताफिं है और मेरी हिसाब से दूंगी तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में तो आप लोग देखते जोए मैं कैसे बनाती हूं तो कड़ाई में मैंने वेट अशाफ में लेफ चैल दूंतर हुआ है ता अपनों देखते हिए तो देखिए इस डो को मेंने इकलियाज का सब्स़चिप दे दिया इह बहुत ही नवर में तो धीर देर सेट में आप लोग कर सेब भी देसकते और इकलियाज को शेब भी देसकते है तो मैं इसको वेल में एक-एक करकि test adjustments तो देखिए ऐसा फ्राई होगा आण करने के बाद ऐसा मैंने निकल लिया है और अंदर जो staffing में दुए इसके लिए मैंने थोड़ी-थी सी काट लिया इसको तो अंदर में मैं क्या स्टापिंग दूंगी मैं दिखाऊंगी आप लोगों को देखें ऐसा होगा प्राइब इसको भी मैं निकाल लोगी एकेप करके तो देखें मैंने इसमें इसमें क्या मिस्क किया हुआ है मेरी हिसाफ से इसमें मैंगो है नारियल है और थोड़ी सी क्रीम है उसको पेस से एक मेने अंजगा सबीए बना लिया इसको मैने तेरी यह डाल दिया ऐसे लगा लिया इसे भी लगाया देखें अ करके सबमें मैंने एसे आप इसमें इसमें यह जो प्रीम है यह में डाल दियों वह दिखिए प्रीम डालने के बाद आप शुद्र लग रहा है आप एसे खाने में बहुत ही टेस्टी होता है फिर इसमें में और एक चीज़ डालूँगी यह है चोकले सिरम देखिए कितना सुन्दल लग रहा है चोकले सिरम डालने से लग खतम ही हो चुदा है और एक में काटके डालूँगे इसमें तो ऐसे हो गया क्रीम बण की हिसाब से भी शेफ दे सकते हैं तो देखिए मेरी क्रीम बण यह एक लेर्स होई चुगा है तो आप लोग ऐसे बनाई है खाईए बचों को दीजिए टिफिल में बड़े भी खा सकते हैं तो आप लोग ज़्यादा सब्सक्राइब लाइक किजिए शेयर किजि तो मेरी ने ने वीडियो देखिए